Good morning student chapter number nine में हमने इससे प्रीवियस वीडियो में देखा था टाइप्स ऑफ रिटेल स्टोर जिसमें हमने मोबाइल शॉप जो मोबिलिटी होती है जैसे दूसरी जगह जा सके वो वाला पढ़ा था। देन उसके बाद हमने बिग शॉप पढ़े थे। अब हमारा है अदर मेथड जो अदर्स मेथड ऑफ सेलिंग होते हैं वो वाला, जिसमें सबसे पहले है automatic vending machine automatic vending machine this is a one kind of automatic vending machine for selling the product ये एक टाइप की ऑटोमेटिक वेंडिंग मशीन होती है जो प्रोडक्ट को सेल करती है। By which retail sale it's made जहाँ पे रिटेल अपने सेल को आराम से कर सकते हैं। प्रोडक्ट अरेंज किया है एडवांस में मशीन में, पहले से प्रोडक्ट एडवांस में अरेंज किया है। Customer has to drop the currency customer को सिर्फ करेंसी या फिर कॉइन वो मशीन में डालना है और अपने प्रोडक्ट को परचेज करना है। जैसे कि न्यूज़पेपर है, कोल्ड ड्रिंक है, आइसक्रीम है, कॉफ़ी एक्सेट्रा, ये सब अवेलेबल होती है रेलवे स्टेशन पे, जहाँ पे आराम सिर्फ हमें पैसे डालना है, मशीन को प्रेस करना है और हमें हमारा जो भी प्रोडक्ट है वो प्रोडक्ट हमारा बाहर अवेलेबल हो जाता है। How many coins can be insert in the machine indicate on the machine. कितने मशीन में हमने कॉइन डाला वो कॉइन मशीन के ऊपर दिखेंगे भी। द रिक्वायरमेंट, जो भी रिक्वायरमेंट प्रोडक्ट होगा वो मशीन से बाहर आएगा इंस्टेंटली जब हम लोग कॉइन मशीन में डालेंगे। दिस टाइप ऑफ मशीन, ये मशीन की सर्विस 24 आवर चालू होती है, 24 इंटू सेवन मतलब पूरे सातों दिन 24 आवर कंटिन्यूसली चालू होती है। The expense on the salary, इसमें जो एक्सपेंस है, सैलरी है, ट्रेडिंग है, सेल्समैन की, वो डिक्रीज हो जाती है क्योंकि ये ऑटोमेटिक वेंडिंग मशीन है, मतलब इसमें कोई भी वर्कर्स, कोई भी यहाँ पे सेल्समैन की ज़रूरत नहीं पड़ती, तो उनके जो एक्सपेंस होता है वो सारा यहाँ पे रिड्यूस हो जाता है। एट द प्रेजेंट इस टाइम पे इस टाइप की मशीन पब्लिक प्लेस जैसे शॉपिंग मॉल हो, एयरपोर्ट है, रेलवे स्टेशन पे बहुत ज़्यादा देखा जाता है। ये टाइप की मशीन इन्वर्ट किया था Greek engineer mathematical Alexandra Hero ने। फिर उसके बाद हमारा tele marketing. Tele marketing can be divide, tele marketing को दो पार्ट्स में डिवाइड किया है, एक है telephonic marketing, second television marketing. सबसे पहले है telephonic marketing. Potential customer are contact to the telephone और mobile to provide commodities और सर्विस इन दिस मैटर। जो पोटेंशियल कस्टमर, पोटेंशियल कस्टमर मतलब वो कस्टमर जो अभी कोई भी ब्रांड का या किसी का भी प्रोडक्ट यूज़ नहीं कर रहे हैं, जो सोच रहे हैं समथिंग कुछ परचेज करने का, तो वैसे कस्टमर हमारे लिए पोटेंशियल कस्टमर। अगर हम उनको ज़्यादा मोटिवेट करें या ज़्यादा अट्रैक्ट करें तो हमारे सामान परचेज कर सकते हैं। तो वैसे कस, वैसे कस्टमर को हम अट्रैक्ट कर सकते हैं आइदर टेलीफोन या मोबाइल के थ्रू, कि हम उनको अपनी कम्युनिटी, अपनी सर्विस के बारे में बता के। Interest of the customer are directly visit and the provide information. जो इन कस्टमर के पास हम डायरेक्टली विजिट करें थ्रू मोबाइल के थ्रू या फिर टेलीफोन के थ्रू, और उनको सारे प्रोडक्ट के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करें, उनको कन्विंस करें कि वो हमारी हमारे साथ अपॉइंटमेंट फिक्स करें और हमारे प्रोडक्ट को परचेज करें। इस मेथड को बोलते हैं, अगर हम टेलीफोनिक के थ्रू अपना प्रोडक्ट सेल करें तो उस मेथड को बोलते हैं टेलीफोनिक मार्केटिंग।
ये मेथड ज़्यादा करके यूज़फुल होता है लोन के लिए, इंश्योरेंस सर्विस के लिए, क्रेडिट कार्ड के लिए, कि जहाँ पे हमें कंपनी से फ़ोन आता है और वहाँ से पूछा जाता है कि आप इंटरेस्टेड हो credit card, debit card etcetera. Then television marketing. In this method customer are attract by providing full information of the product on the service through demonetization of various product. ये टाइप के इस टाइप में कस्टमर को अट्रैक्ट किया जाता है, सारे इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किए जाते हैं प्रोडक्ट हो गया सर्विस के रिलेटेड, किसमें वेरियस प्रोडक्ट के बारे में through the customer are get, जिसमें कस्टमर आइदर फ़ोन नंबर हमको नहीं मिले या फिर नेम्स मिले तो हम यहाँ पे टेलीविज़न के थ्रू मतलब कस्टमर को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं अबाउट टेली एडवर्टाइज करके या फिर इंटरनेट में साइड में पैम्पलेट डाल के, जिसमें कस्टमर को हम अपना आइदर फ़ोन नंबर या कॉन्टैक्ट वेबसाइट नंबर के कस्टमर को कुछ भी चीज़ के इसके बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए तो डायरेक्टली हमसे कॉन्टैक्ट कर सके। The product is deliver to customer, customer का प्रोडक्ट जो भी होगा डिलीवर घर पे किया जाएगा। इस मेथड में ज़्यादा करके वो प्रोडक्ट जैसे कि होम एप्लीकेशन से, लग्जरियस है, कंफर्ट प्रोडक्ट को बेचा जाता है। ये प्रोडक्ट प्रोडक्ट में दो मेथड यूज़ किया जाता है पेमेंट के लिए, एक एडवांस पेमेंट मतलब डेबिट और क्रेडिट कार्ड से हमने एडवांस पेमेंट कर दी वो, या फिर second payment made by the cash मतलब पेमेंट जो है डिलीवरी ऑन कैश, जो कैश डिलीवरी भी है, तो जैसे कि हमने सामान डिलीवर किया और हमें पेमेंट मिल गया। फिर हमारा थर्ड पॉइंट है, ये हमारे दो थे टेली मार्केटिंग में, टेलीफोनिक और टेलीविज़न। फिर उसके बाद हमारा लास्ट है internet marketing. Producer place the advertisement of his product on different media of internet like email, browser, portals. Sometimes they also their own website like Flipkart, Snapdeal, Amazon etcetera. यहाँ पे इंटरनेट मार्केटिंग जहाँ पे प्रोड्यूसर एडवर्टाइज करते हैं अपने प्रोडक्ट के बारे में बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट मीडिया में, जैसे कि ईमेल है, ब्राउज़र है, इंटरनेट पे। फिर कभी कभी लोग खुद के भी वेबसाइट यूज़ करते हैं जैसे फ्लिपकार्ट है, Snapdeal, Amazon etcetera. The customer compare the product, customer compare कर सकते हैं प्रोडक्ट कॉम्पिटिटिव जो भी एडवर्टाइजमेंट अपने सेलेक्ट करके कि फ्लिपकार्ट, अमेजोन दोनों में अपने अपने प्रोडक्ट को डाल के कंपेयर कर सकते हैं कि कहाँ पे कितना, फिर उसके बाद वो ऑर्डर दे सकते हैं थ्रू इंटरनेट एंड जो पेमेंट भी होगा वो भी ऑनलाइन होगा, आइदर कैश या फिर ऑनलाइन पेमेंट, दो मेथड यूज़ कर सकते हैं। The customer have turn to the media of internet in modern time. आजकल आजकल के जो कस्टमर है वो मॉडर्न मतलब टाइम के हिसाब से सब इंटरनेट में यूज इंटरनेट यूज़ करते हैं, इंटरनेट के थ्रू ऑर्डर करते हैं, मीन्स ऑनलाइन सेलिंग ज़्यादा है। Because of absence of the middle man, यहाँ पे एब्सेंस है मिडल मैन का, शोरूम है वो सब नहीं है, तो जो भी प्रोडक्ट है वो हमें चीपर प्राइस में कंपैरिजन तो लोकल मार्केट के कंपेयर में हमें सस्ते में आराम से ऑनलाइन से मिल जाता है।
ये सब था हमारा टाइप्स ऑफ रिटेल मार्केटिंग। अब हमारा न्यू टॉपिक है terminology of trade. Terminology of trade मतलब कि ट्रेड में हम किस तरीके से पेमेंट कर सकते हैं। सबसे पहले है कैश ऑन डिलीवरी, मतलब ट्रेड में कौन सी कौन सी एलिमेंट, कौन से कौन से वर्ड्स यूज़ किए जाते हैं, जिसमें सबसे पहला है कैश ऑन डिलीवरी, जिसको सी ओ डी बोलते हैं। मीन्स पेमेंट जो भी है वो जब भी प्रोड्यूसर या फिर सेलर हमें सामान हमारा डिलीवर कर रहा है कस्टमर को, उस टाइम पे जो पेमेंट किया जाता है उसे कहते हैं cash on delivery. Free of on board F O B means the exporter है जो बियर करता है एक्सपेंस टिल द गुड्स, जब तक गुड्स इंपोर्टर के पास, इंपोर्टर के पोर्ट में पर इंपोर्टर के पास रिसीव नहीं हो जाता तब तक के जो भी एक्सपेंस होगा वो पूरा एक्सपोर्टर बियर करेगा, मतलब वो पूरा एक्सपोर्टर खर्चा उठाएगा, तो उससे बोलते हैं free on board. Cost, insurance and freight. When the invoice include, जो इनवॉइस होता है, जिस मतलब इनवॉइस नंबर होता है, जो रिसिप्ट होता है, उसके अंदर कॉस्ट ऑफ गुड्स कितना है, इंश्योरेंस कितना लगा, भाड़ा कितना लगा, वो सारा इन्वॉल्व, सारा इनवॉइस होता है, इंक्लूड होता है, उसे बोलते हैं सी आई एफ, मतलब cost, insurance and freight. Error and omission expected. Generally error और omission expected are mention in invoice. Invoice में जनरली ये मेंटेन होता है, विच मीन्स एनी अकाउंटिंग, कोई भी अकाउंटिंग या कैलकुलेटिंग में मिस्टेक होगा तो एक्सेप्ट होगा, मतलब जो भी रिसिप्ट होगा वो एक्सेप्ट करेगा। Thank you.